हाय दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं म्यूजिक प्लेयर के बारे में। अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन पे बार-बार म्यूजिक सुनते रहते हैं या फिर मैं यूं कहूं कि आप अपने डिफ़ॉल्ट म्यूजिक प्लेयर से परेशान हो चुके हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे एप्लीकेशन बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने म्यूजिक प्लेयर को एक नया लुक दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसी एप्लीकेशन जो बिल्कुल पुराने ज़माने के म्यूजिक प्लेयर की तरह दिखाई देती है। जिस तरह से पुराने वक्त में ऑडियो कैसेट और रेडियो होते थे, उसी तरह का ही इंटरफेस आपको इस एप्लीकेशन में दिखाई देगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गंवाए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है इरफान और आप देख रहे हैं itech. तो दोस्तों, आप इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। ऑलरेडी इस एप्लीकेशन की जो लिंक है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे भी आप क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डायरेक्ट प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का जो रेटिंग है वो 4.6 है, जो कि बहुत ही अच्छा है। एक बार एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाती है उसके बाद सिंपल है दोस्तों, आप इस एप्लीकेशन को ओपन कीजिए। ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इस म्यूजिक प्लेयर का जो लुक है वो पुराने ज़माने के म्यूजिक प्लेयर की तरह ही दिखाई देता है। तो चलिए अब हम इस एप्लीकेशन के कुछ इंटरफेस के बारे में जानेंगे, किस तरह के यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हुए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे तीन डॉट दिए हुए हैं। जैसे आप तीन डॉट पे क्लिक करते हैं दोस्तों तो आपके सामने और तीन ऑप्शन शो करेंगे। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। तो सबसे पहले है फुल स्क्रीन, उसके बाद है स्लीप टाइमर और उसके बाद है वॉल्यूम अप एंड डाउन। तो यहाँ से आप वॉल्यूम ज़्यादा कम भी कर सकते हैं, स्लीप टाइमर लगा सकते हैं और फुल स्क्रीन में भी कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे एक एनालॉग मीटर भी देख सकते हैं। अगर आप इस एनालॉग मीटर को चेंज करना चाहते हैं, इसका लुक बदलना चाहते हैं, तो जैसा आप इस एनालॉग मीटर पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे एनालॉग मीटर आ जाएंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको पुराने ज़माने के रेडियो के एनालॉग मीटर भी मिल जाएंगे। तो आप किसी भी एक एनालॉग मीटर को सिलेक्ट कर लीजिए और उसे सेट कर दीजिए। इसके बाद बारी आती है ऑडियो कैसेट की। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑडियो कैसेट लगी हुई है। अगर आप इसे भी चेंज करना चाहते हैं तो जैसे आप इस ऑडियो कैसेट पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने बहुत सारी पुराने ज़माने की ऑडियो कैसेट आ जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा कलेक्शन दिया हुआ है। तो आप किसी भी एक ऑडियो कैसेट को सिलेक्ट कर सकते हैं और आप अपने म्यूजिक प्लेयर पर उसे लगा सकते हैं। और ऐसा नहीं कि ये एक तरह का वॉलपेपर होगा दोस्तों। अगर आप इस ऑडियो कैसेट को सिलेक्ट करके लगाते हैं तो जिस तरह से ऑडियो कैसेट में इफेक्ट होती है, जिस तरह से वो काम करती है, उसी तरह से ही ये ऑडियो कैसेट भी आपके म्यूजिक प्लेयर पे काम करेगी। तो चलिए मैं एक म्यूजिक अरे सॉरी एक ऑडियो कैसेट को सिलेक्ट कर लेता हूं और उसे मैं मेरे म्यूजिक प्लेयर पे लगा लेता हूं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लगा ली है। और उसके बाद यहाँ पे एक सेटिंग का बटन है। जैसे आप उस सेटिंग के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे सेटिंग आ जाएंगे। तो सबसे पहला है थीम। तो आप अपने म्यूजिक प्लेयर की थीम भी चेंज कर सकते हैं। वाह, तो ये बहुत ही अच्छा सा ऑप्शन यहाँ पे दिया गया हुआ है। तो आपको यहाँ पे चार तरह की थीम मिल जाती है। तो आप आपके मूड के हिसाब से यहाँ पे अपने म्यूजिक प्लेयर की थीम भी चेंज कर सकते हैं। और इसके बाद हम बात करें तो दोस्तों, अगर आप हर म्यूजिक पे ऑडियो कैसेट का लुक बदलना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। हर म्यूजिक पे कैसेट बदल जाएगी, यानी ऑडियो कैसेट का जो लुक है वो बदल जाएगा। तो आप यहाँ से उसे सेट कर सकते हैं और वो भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे कि आप अगर हेडफोन लगाते हैं तो म्यूज़िक स्टार्ट हो जाए, अगर हेडफोन निकाल देते हैं तो म्यूज़िक बंद हो जाए, उस तरह के आप यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो आप आपके हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं, उसे ऑन ऑफ कर सकते हैं और अपने म्यूज़िक प्लेयर का पूरा सेटअप आप यहाँ से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो मुझे बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन लगी जिसमें इतने सारे फीचर्स दिए हुए हैं। अभी भी और भी कुछ बताना बाकी है तो वो भी मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पे है वॉल्यूम, तो जैसे आप इस वॉल्यूम पे टैप करते हो तो आपके सामने बहुत ही कमाल का इंटरफेस दिखाई देगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बड़ा सा वॉल्यूम बटन दिया गया हुआ है जो पुराने ज़माने के रेडियो या फिर टैब में हमें देखने को मिलता था, जैसे हम गोल गोल घुमाते थे और वॉल्यूम कम ज़्यादा होता था, उसी तरह से यहाँ पे एक बड़ा सा वॉल्यूम बटन भी दिया गया हुआ है। साथ साथ में आप यहाँ पे बैस इफेक्ट भी दे सकते हैं, तो वो यहाँ पे दिया गया हुआ है, उसे भी ऑन ऑफ आप कर सकते हैं। उसके साथ साथ में यहाँ पे इक्वलाइजर भी दिया गया हुआ है, तो यहाँ पे आप अगर इसे ऑफ कर दे तो इक्वलाइजर बंद हो जाएगा। आप इसे ऑन करते हैं उसके बाद आप किसी भी म्यूजिक का इक्वलाइजर सेट कर सकते हैं। यहाँ पे रिसेट का बटन भी दिया गया हुआ है, तो आप रिसेट पे क्लिक करेंगे तो इक्वलाइजर नॉर्मल लेवल पे आ जाएगा। अगर आपको इक्वलाइजर सेट नहीं करना तो यहाँ पे प्रीसेट्स भी दिए हुए हैं, अगर आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ और ऑप्शन आ जाएंगे, तो आप आपके हिसाब से इक्वलाइजर का किसी भी प्रीसेट को सिलेक्ट करके उसे ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जोड़ के बहुत ही कमाल की एप्लीकेशन लगी और इतने सारे फीचर्स इसमें दिए गए हैं जो कि पुराने ज़माने की ही मुझे, अ, म्यूज़िक प्लेयर की याद दिलाता है। और उसके बाद हम यहाँ पे ऐड का बटन है, अगर किसी तरह का म्यूज़िक यहाँ पे ऐड नहीं होता है तो आप इस प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करके आपकी फाइल मैनेजर से उस म्यूज़िक प्लेयर को ऐड कर सकते हैं। कई तरह के यहाँ पे ऑप्शन दिए हैं, जैसे कि एल्बम है वगैरह, जो भी कुछ म्यूज़िक होता है, जो भी आर्टिस्ट होता है, जो भी कुछ है यहाँ पे आपको दे दिए जाते हैं, जैसे कि हमें और भी म्यूज़िक प्लेयर में देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों मुझे ये एप्लीकेशन बहुत ही कमाल की लगी। इस एप्लीकेशन की लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जरूर से आप डाउनलोड कीजिएगा और अपने मोबाइल के म्यूजिक प्लेयर का लुक बदल दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए दोस्तों, टेक केयर, बाय।